नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। वक्त है बिहार की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, परिवारवाद के मुद्दे से बिहार की सियासत तेज हो गई है। लालू यादव के बयान से शुरू हुआ वार पलटवार और बयानबाजी का ये सिलसिला अभी थमने का नाम ही नहीं ले रहा। अब इस सियासी जंग में राजद ने अपना स्टैंड क्लियर करते हुए राजग और उसमें शामिल दलों पर नेताओं के नाम गिनाते हुए जमकर हमला बोला है। राष्ट्रीय जनता दल के मुख्य प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव ने शुक्रवार को कहा, छलनी को से सूप को भाजपा जहां खुद गृह मंत्री परिवार की परंपरा को आगे बढ़ाने में जुटी हुई है, वो दूसरे पर आरोप लगा रही है। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, दरभंगा में एक ही प्रमाण पत्र के आधार पर छप्पन शिक्षकों के एक ही प्रमाण पत्र के आधार पर नौकरी करने का मामला सामने आने के बाद विभाग में हड़कंप मचा हुआ है। विभाग ऐसे चिन्हित शिक्षकों के प्रमाण पत्रों की गंभीर जांच करने में जुट गया है। कुछ शिक्षक ऐसे भी हैं जिनका नाम भी एक है और प्रमाण पत्र भी एक ही है। इसमें अड़तीस ऐसे शिक्षक हैं, इनका टेट रोल नंबर भी समान है। वहीं ग्यारह ऐसे प्रमाण पत्रों के मामले हैं जिसमें समान टेट रोल नंबर के आधार पर एक ही नाम के शिक्षक अलग अलग स्कूलों में कार्यरत हैं। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, लोकसभा चुनाव जैसे जैसे पास आ रहे हैं, इसी के साथ बिहार समेत पूरे देश का सियासत तेज होती जा रही है। बीते कुछ दिनों पहले केंद्रीय मंत्री और बक्सर सांसद अश्विनी चौबे ने साधु संतों और अपनी सियासी विरोधियों को लेकर एक बयान दिया था। उनके इस बयान के बाद बक्सर के सियासी गलियारों में हंगामा खड़ा हो गया है। बता दें कि बीते दिन केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने बक्सर के संतों को ढोंगी बताया था। इस दौरान उन्होंने बीजेपी कार्यकर्ताओं समेत सभी विरोधियों को मिट्टी में मिला देने जैसा विवाद पैदा करने वाला बयान भी दिया था। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, बिहार में भोजपुर जिले के आरा में कमलेश अपहरण कांड की जांच अब सीबीआई को सौंप दी गई है। हाईकोर्ट में मामले को लेकर स्वजन की ओर से याचिका दाखिल की गई थी। बीते नौ महीने में पुलिस की जांच धीरे धीरे आगे बढ़ रही थी। इधर स्वजन की ओर से अफेयर के चलते किडनैप की हत्या की आशंका भी जताई जा रही है। भोजपुर जिले के सिन्हा थाना के मुल्ही घाट से लगभग नौ महीने पहले किडनैप्ड प्राइवेट शिक्षक कमलेश कुमार के अपहरण से जुड़े केस की जांच अब नए सिरे से सीबीआई करेगी। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, करीब नौ महीने बाद जेल से बाहर निकले बिहार के youtubermanishkashyap इन दिनों काफी एक्टिव दिख रहे हैं। वो लोगों के बीच एक बार फिर से चुनावी मोड में दिख रहे हैं। मनीष कश्यप ने इस बार टिकट और चुनाव लड़ने को लेकर बयान दिया है। मनीष से जब पत्रकारों ने पूछा कि क्या वो चुनाव लड़ेंगे, इस पर जवाब देते हुए मनीष कश्यप ने कहा कि हाँ, वो जरूर चुनाव लड़ेंगे। इस पर फिर उनसे पत्रकार ने पूछा कि कौन सी पार्टी आपको टिकट देगी। इस पर मनीष कश्यप ने जवाब दिया कि पार्टी थोड़ी टिकट देती है भाई, मुझे जनता टिकट देगी। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।